हेलो दोस्तों, वेलकम टू exam preparation. आज हम देखेंगे भारतीय इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। स्टार्ट। क्वेश्चन नंबर एक, निम्नलिखित में से गुरिल्ला पथ प्रदर्शक कौन था? इसका राइट आंसर है option C Shivaji. Question number दो, शिवाजी के प्रशासन में पेशवा कहा जाता था। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी प्रधानमंत्री को। क्वेश्चन नंबर तीन, चौथ क्या था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी पड़ोसी राज्यों पर शिवाजी द्वारा लगाया गया भूमि कर। क्वेश्चन नंबर चार, मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर है option B Balaji Vishwanath. Question number पाँच, निम्नलिखित यूरोपीय शक्तियों में से किसने शिवाजी को तोपें प्रदान की? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी अंग्रेज। क्वेश्चन नंबर छः, शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी पुरंदर की संधि। क्वेश्चन नंबर सात, शिवाजी का राज्य अभिषेक कहाँ हुआ था? इसका राइट आंसर है option A Raigad. Question number आठ, किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? इसका राइट आंसर है option A Aurangzeb. Question number नौ, शिवाजी शिवाजी साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? इसका राइट आंसर है option B Raigad. Question number दस, पानीपत की तीसरी लड़ाई किनके बीच हुई थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए पेशवा बाजीराव द्वितीय और अहमद शाह अब्दाली। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, लॉर्ड वेलेस्ली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार था। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए पेशवा बाजीराव द्वितीय। क्वेश्चन नंबर बारह, सरजामी प्रथा किससे संबंधित थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए मराठा भू राजस्व व्यवस्था।
क्वेश्चन नंबर तेरह, वे कौन सेनानायक था जिसे बीजापुर के सुल्तान ने सोलह सौ उनसठ में शिवाजी को जिंदा या मुर्दा पकड़कर लाने के लिए भेजा था? इसका राइट आंसर है option B Afzal Khan. Question number चौदह, शिवाजी मुगलों की कैद से भागने के समय कौन से नगर में कैद थे? इसका राइट आंसर है option B Agra. Question number पंद्रह, ग्वालियर राज की स्थापना किसने की थी? इसका राइट आंसर है option D Jivaji Rao Scindia. Question number सोलह, एक इतिहासकार ने पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं देखा, वे कौन था? इसका राइट आंसर है option B Kashiraj Pandit. Question number सत्रह, शिवाजी सर्वाधिक प्रभावित थे। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी जीजाबाई से। क्वेश्चन नंबर अठारह, अष्टप्रधान मंत्री परिषद किस शासक के शासनकाल में थी? इसका राइट आंसर है option C Shivaji. Question number उन्नीस, संभाजी के बाद मराठा शासन को निम्नलिखित में से किसने सरल और कारगर बनाया? इसका राइट आंसर है option B Balaji Vishwanath. Question number बीस, शिवाजी के अष्टप्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों की देखरेख करता था वह था। इसका राइट आंसर है option D Sumant. Question number इक्कीस, औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में था? इसका राइट आंसर है option D Tarabai. Question number बाईस, शिवाजी का जन्म कब हुआ तथा कब उन्होंने छत्रपति की उपाधि धारण की? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी सोलह सौ सत्ताईस में शिवाजी का जन्म हुआ तथा सोलह सौ चौहत्तर में उन्होंने छत्रपति की उपाधि धारण की।
क्वेश्चन नंबर तेईस, शिवाजी की मृत्यु के पश्चात उत्तराधिकार के लिए किनके बीच लड़ाई हुई? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, राजा राम और संभाजी। क्वेश्चन नंबर चौबीस, पेशवाई को कब समाप्त किया गया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, 1818 में। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, मराठा सचिवालय कहलाता था। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, फाद। धन्यवाद दोस्तों।